नमस्कार, मेरा नाम आपका चैनल पर स्वागत है। आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूं पेंशन का पैसा कैसे अपना आधार नंबर डालकर चेक कर सकते हो, आपके बैंक के खाते में आपका पैसा आया या नहीं आया। दोस्तों, आप किसी भी पेंशन योजना का पैसा सिर्फ आधार नंबर डालकर चेक करना चाहते हो, आपके खाते में पेंशन का पैसा भेजा गया या नहीं भेजा गया, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो पर मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा किस तरह से आप किसी भी पेंशन योजना का पैसा सिर्फ आप अपना आधार नंबर डालकर चेक कर सकते हो, पेंशन का पैसा आपके खाते में भेजा गया या नहीं भेजा गया। तो इसके लिए देखिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर देखिए आपको गूगल को ओपन कर लेना है, ठीक है। इस तरह से आपको गूगल को ओपन कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डेस्कटॉप साइट, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे आपका जो मोबाइल है वो डेस्कटॉप मोड में चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, अब यहाँ पर आपको गूगल में लिखकर सर्च करना है ई लाभार्थी, ठीक है। इतना लिखकर आपको गूगल में सर्च करना है ई लाभार्थी, ठीक है। तो इस तरह से देखिए आपको सर्च करना है ई लाभार्थी। तो जैसे आप इतना लिखकर सर्च करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए सबसे पहले नंबर पे वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको इस वाली वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ। जैसे आप इस वेबसाइट पर क्लिक करेंगे आपकी वेबसाइट इस तरह से ओपन हो जाएगी। यहाँ से आप किसी भी पेंशन योजना का पैसा सिर्फ आप अपना आधार नंबर डालकर चेक कर सकते हो। तो अगर आप अपना आधार नंबर डालकर पेंशन का पैसा चेक करना चाहते हो तो यहाँ पर देखिए आपको पहले नंबर पे ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं वन ई लाभार्थी, ठीक है। आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको वन टू थ्री के ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर देखिए आपकी डिटेल इस तरह से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट रिपोर्ट, ठीक है। ये जो आपको यहाँ पर पेमेंट रिपोर्ट का ऑप्शन मिल रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है। और इस पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर सबसे लास्ट में आपको फोर नंबर पे ऑप्शन मिलेगा चेक बेनिफिशरी स्टेटस, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करना है, आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसे यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। और फिर यहाँ पे देखिए आपने ब्लॉक का नाम सेलेक्ट करेंगे सेकेंड नंबर पर। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा बेनिफिशरी आईडी, ठीक है, इस पर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, बेनिफिशरी आईडी, अकाउंट नंबर और आधार नंबर। आप अपना पैसा किसके द्वारा चेक करना चाहते हैं? अगर आप बेनिफिशरी आईडी के द्वारा चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बेनिफिशरी आईडी को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास अकाउंट नंबर है, आप अकाउंट नंबर के द्वारा अपना पैसा चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास बेनिफिशरी आईडी अकाउंट नंबर नहीं है तो यहाँ पर अपना आधार नंबर सेलेक्ट करेंगे। और जैसे यहाँ पे देखिए अपना आधार नंबर सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आधार नंबर को यहाँ पर डाल दिया है। जैसे आप अपना आधार नंबर डालेंगे इसके बाद आपको सर्च वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर जो डिटेल है ओपन हो जाएगा।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो डिटेल है यहाँ पर ओपन हो चुकी है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपके ग्राम पंचायत का यहाँ पर नाम दिया गया है और किस योजना का आपने पैसा चेक किया है यहाँ पर देखिए योजना का नाम दिया गया है। और इसके बाद यहाँ पर देखिए लाभार्थी के यहाँ पे संख्या दी गई है। और यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट में आपको ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं भुगतान किया जा चुका है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा लाभार्थी की वर्तमान स्थिति, ठीक है। आपका जो पैसा है आपके खाते में भुगतान किया जा चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना आधार नंबर डालकर पेंशन का पैसा चेक कर सकते हो, आपके खाते में पेंशन का पैसा भेजा गया या नहीं भेजा गया।